नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है SonuNigam और आप देखना शुरू कर चुके हैं सेंटर फॉर सोशल स्टडीज़ की video. New centres of power जो आपका नए सिलेबस के अनुसार उसके अंदर जो बदलाव हुए हैं उसमें आपको कुछ नए Centres Of Power जो है पढ़ने, जिसमें BRICS मैंने बता दिया है, ये RUSSIA वाला चैप्टर होगा, उसके बाद आप INDIA और ISRAEL की तरफ भी देखेंगे। तो रूस के बारे में अगर आपको जानना है तो जो बेसिक जानकारी आपके पास होनी चाहिए वो ये है कि आपको पता है कि क्षेत्रफल के लिहाज से यानी एरिया के लिहाज से अगर आप देखें तो दुनिया का सबसे बड़ा देश रूस है। जब सोवियत संघ था उसके अंदर 15 देश थे, तो उसमें से रूस भी उसमें शामिल था और रूस उसमें भी सोवियत संघ का भी सबसे बड़ा देश था। उसके बाद जितने भी देश थे सब छोटे-छोटे थे। लेकिन आपको पता है कि 1991 के बाद, अ, सोवियत संघ का जो है विघटन हो जाता है, सोवियत संघ जो है वो टूट जाता है। अब जितने भी देश अलग होते हैं, लोग टोटल 15 देश अलग होते हैं, उन देशों में भी जो सोवियत संघ से अलग हुए उन देशों में भी सबसे बड़ा देश RUSSIA ही है। और बाद में जो सोवियत संघ का उत्तराधिकारी बना वो कौन? रूस ही बना था। रूस जो है वो सोवियत संघ का एक मजबूत उत्तराधिकारी बना था। उसे यूएन में वही सीट मिली थी जो सोवियत संघ को प्राप्त थी। जो उसके परमाणु हथियार थे वो रूस को मिले, क्योंकि रूस का जो है दबदबा था सोवियत संघ के ऊपर। अब कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो रूस को दुनिया में एक सत्ता का नया केंद्र बनाती है? तो पहला तो ये कि दुनिया की 11वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था रूस की है, ये आपको पता होना चाहिए, पहले भी मैंने आपको बताया है अपनी वीडियो में। दूसरा ये कि रूस के पास देखा जाए तो खनिज की मात्रा, प्राकृतिक संसाधनों की मात्रा, जिसमें पेट्रोलियम आ सकता है, जिसमें, अ, लौह इस्पात का खेन, कोयला, ये सब और गैस भंडार, ये सब बहुत बड़ी मात्रा में उसके पास है। खनिज भंडार बहुत बड़ी मात्रा में है रूस के पास। तीसरा ये कि रूस के पास अगर आप देखें मिलिट्री पावर के रूप में अगर आप देखें तो वो परमाणु शक्ति से संपन्न देश है। लगभग 8000 से ज़्यादा परमाणु बम रूस के पास हैं, वही बड़े शक्तिशाली परमाणु बम। इसके साथ ही जो परिष्कृत हथियार होते हैं, यानी कि जो उत्तम टेक्नोलॉजी के, जिसको कोई और भेद नहीं सकता, कहने का मतलब यह है कि रूस के पास जो हथियार हैं वो अचूक हैं, वो निशाना अपनी टारगेट पे बहुत जल्दी करते हैं। जिस तरह के रडार उसके पास हैं उस वैसे किसी के पास भी नहीं है। चौथी ये चीज़ ये है कि अगर आप देखें तो यूएन को क्या, यूएन के अंदर रूस बहुत ताकतवर है। क्यों? क्योंकि सुरक्षा परिषद के अंदर वो स्थायी सदस्य है। आपको पता होना चाहिए कि सुरक्षा परिषद में, अ, 5 स्थायी सदस्य होते हैं, उसमें से एक रूस भी है। 5 में से अमेरिका, चीन, ब्रिटेन, फ्रांस और पांचवा रूस है। पहले सोवियत संघ हुआ करता था, लेकिन क्योंकि सोवियत संघ का उत्तराधिकारी रूस बना तो रूस को वो सीट मिली, जिसे आप पी फाइव के नाम से जानते हैं, परमानेंट फाइव। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो रूस को, अ, सत्ता का नया केंद्र बनाते हैं।
इसके अलावा और जो आपको जानना है सिलेबस में आपको यही दिया हुआ है, क्योंकि जो हमें प्रोवाइड करा गया है स्टडी मटेरियल सीबीएसई की तरफ से नए सिलेबस को लेकर, उसमें इतने ही पॉइंट्स आपको बताए गए हैं। तो जाहिर सी बात है ये दो तीन से ज़्यादा नंबर में ये सब नहीं पूछा जाएगा, छः नंबर में तो पूछा भी नहीं जाएगा। तो इसीलिए इसमें इतना ही जानना काफ़ी है। मैंने चार पॉइंट आपको बताएं कि क्यों उसको सत्ता का नया केंद्र माना जा रहा है, इसके अलावा उसका क्या इतिहास है, और आपको पता होना चाहिए कि सैन्य शक्ति के मामले में अभी भी नंबर दो पर जो विश्व की जो सबसे बड़ी सेना है वो अमेरिका के पास, और दूसरे नंबर पर रूस ही आता है। तो रूस बराबर जो है अमेरिका को टक्कर देता रहता है इस मामले में सैन्य शक्ति के लिहाज से। तो ये उसको देखा जा रहा है एक नए सत्ता के केंद्र के रूप में। तो इस वीडियो में इतना ही, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, बारहवीं क्लास के अन्य छात्रों तक सब्सक्राइब शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका सब्सक्राइब करना, आपका लाइक करना, कमेंट करना हमारा उत्साह बढ़ाएगा। हम आपके।